So hey guys it's me Faizal and आज की वीडियो में हम बात करने वाले ColorOS 7.2 के कुछ फीचर्स के बारे में। एंड यहाँ पे बहुत ही बड़ा अपडेट देखने को मिला है हमारे फ़ोन के अंदर एंड ColorOS के अंदर। एंड ColorOS ने यहाँ पे बहुत बड़े चेंजेस लेके आया है यूजर्स के लिए। तो उसी के बारे में हम बात करने वाले कौन सा चेंजेस एंड कौन कौन से फीचर्स है जो हमें ColorOS 7.2 के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस जो वीडियो है ना, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड अमेजिंग भी होने वाली है। तो करना क्या है आपको इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना है एंड नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा सब्सक्राइब भी कर देना है। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ मैं यूज़ कर रहा हूँ ओप्पो रेनो 4 प्रो जिसके अंदर सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कौन कौन सी चेंजेस देखने को मिली है हमारे ColorOS 7.2 के अंदर। तो सबसे मेन चीज़ है जो आप यहाँ पे करते हैं, जो आपका स्मार्ट असिस्टेंट होता था, उसे चेंज कर दिया गया है। एंड यहाँ पे गूगल को ऐड कर दिया गया है, जो भी गूगल की फीड्स होती है एंड न्यूज़ेस होते हैं, वो जो चलते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा एप्लीकेशन की बात करें तो यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन है कॉन्टैक्ट का, उसके अलावा मैसेज का एप्लीकेशन है एंड जो कैलेंडर का एप्लीकेशन इसे चेंज कर दिया गया है। एंड ये सारी एप्लीकेशन गूगल की है। तो मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ तो देख सकते हैं जो यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल जाता है, ये गूगल का पूरा इंटरफेस है। उसके अलावा जो मैसेज एप्लीकेशन है, वो भी यहाँ पे गूगल का देखने को मिल जाता है। एंड बात करें कैलेंडर एप्लीकेशन की तो ये भी आपको गूगल का एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं कुछ और चेंजेस के बारे में तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन यहाँ पे चाइनीज़ एप्लीकेशन थी बहुत सारी, उस एप्लीकेशन को हटा दी गई है, जो कि फालतू की एप्लीकेशन हुआ करती थी। तो बाकी जितने भी एप्लीकेशन बहुत अच्छे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाती है। एंड कुछ फालतू की यहाँ पे एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलती है। तो यही कुछ चेंजेस इसके अंदर करी गई है, जो कि हमारे ColorOS 7.2 के अंदर हमें देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स के बारे में।
अब हम यहाँ बात करने
वाले ColorOS 7.2 के कुछ फीचर्स के बारे में। अब सारे फीचर्स आपको सेटिंग के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो बाकी जो यहाँ पे जो इंटरफेस है बिल्कुल सेम देखने को मिल जाता है, जैसे seven point two one, seven point one के अंदर या फिर 7.0 के अंदर आपको देखने को मिलता है। अब जब आप नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन है। तो जो बहुत फीचर्स इसके अंदर आपको अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे। अब देखो यहाँ पे तो कुछ ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने का ऑप्शन मिल जाता है एंड बाकी डार्क मोड, आई कंफर्ट देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे एक और चीज़ दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं आपको, जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग चीज़ है, वो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। अब देखो इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे आपको पता है कि हमारे फोन के अंदर पहले भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले हुआ करता था, बट इसके अंदर एक और चीज़ देखने को मिल गया है, तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जो यहाँ पे क्लॉक स्टाइल हुआ करता था, अब इसके अंदर आप अपनी मर्जी से अलग अलग तरीके के क्लॉक स्टाइल को लगा सकते हैं। And I I don't know यहाँ पे आपको थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा, तो मैं कोशिश करता हूँ आपको साफ दिखेगा। तो अभी आपको शायद क्लियर नहीं दिख रहा होगा, तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे क्लॉक स्टाइल देखने को मिल चुकी है। एंड एनालॉग वाले भी लगा सकते हो आप, उसके अलावा और दूसरे भी लगा सकते हो, जो कि आपको फोन का बहुत अच्छा लुक देखने प्रोवाइड कर देगा। अब मैं यहाँ पे इसे अप्लाई कर देता हूँ एंड मैं आपको यहाँ पे इसे चला के दिखाता हूँ। तो मैंने अपनी डिस्प्ले बंद कर दी एंड ये देख सकते हैं जो लुक देखने को मिल रहा है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिल रहा है। एंड ये आपको 7.2 के अंदर देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आपको बहुत सारे अलग अलग डिजाइन देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा और भी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है इस फोन के अंदर। एंड अब मैं बताता हूँ आपको दूसरे फीचर के बारे में। दूसरे फीचर्स के लिए भी आपको नीचे जाना पड़ेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन के अंदर। एंड यहीं पे आपको एक और फीचर देखने को मिल जाएगा जो कि एड्स लाइटिंग। जब इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इससे होगा क्या, जब भी आपके फोन के अंदर नोटिफिकेशन आती है तो आपके बगल बगल में लाइटिंग जलना शुरू हो जाएगी, जो कि अपने फोन को बहुत ज़्यादा कूल लुक देती है। एंड इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हो अंदर से। तो यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, तो जैसा आप इसे कर देंगे तो इसके अलावा यहाँ पे कलर देखने को मिल जाएगा, कुछ ऐसा देखने को मिलेगा।
जो कि ऑरेंज कलर में देखने को मिल जाता है। एंड ओशियन ब्लू करते हैं तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। एंड कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो दो बार ये ब्लिंक होगी, यहाँ से पूरी राउंड लगाएगी एंड यहाँ से आपको पूरे डिस्प्ले को शो करेगी। तो ओवरऑल जो ये डिस्प्ले एंड ये जो फीचर है ना, बहुत ही अच्छा मतलब आपको फीचर प्रोवाइड कर देता है एंड लुक भी बहुत अच्छा आता है हमारे फ़ोन को। अभी हम बात करते हैं थर्ड फीचर के बारे में, उसके लिए आपको नीचे जाना है एंड यहाँ पे home screen and lock screen magazine में आना है। अब जैसे यहाँ पे आएँगे आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं, बट जो अपना थर्ड फीचर होने वाले है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि होम स्क्रीन मोड है। अब इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे मोड देखने को मिल जाते हैं, जो कि स्टैंडर्ड मोड है, ड्रॉर मोड है एंड सिंपल मोड है। आपको पता ही होगा ड्रॉर मोड कौन सा होता है, जो कि आप नीचे स्लाइड करते हैं सारी एप्लीकेशन आपके ऊपर आ जाती है, एंड स्टैंडर्ड मोड जो कि आप इधर स्लाइड करके सारे एप्लीकेशन आपको होम स्क्रीन पर देखने को मिल जाते हैं। तो यही कुछ है जिसे आप अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा हम बात करते हैं फोर्थ फीचर के बारे में, जो कि नीचे आपको देखने को मिल जाता है, जिसका नाम है आइकन पुल डाउन जेस्चर, जिस, जिसको आप इनेबल करते हो। तो मैंने तो इसे इनेबल कर रखा है। अब इससे होगा क्या, कभी कभी होता है कुछ ऐसा कि हमारी जो होम स्क्रीन होती है इसके ऊपर बहुत सारी एप्लीकेशन होती है एंड जो एप्लीकेशन हम ढूँढने की कोशिश करते हो मिलता नहीं है। तो आपको करना क्या है, जस्ट आपको यहाँ से नीचे की साइड स्लाइड डाउन करना है। मैं आपको करके दिखाता हूँ सही से। तो जैसे आप नीचे करेंगे, मतलब यहाँ से ऊपर की तरफ पुल करेंगे, सारी एप्लीकेशन यहाँ पे छोटी हो जाएगी, जहाँ पे आप इजीली एप्लीकेशन को ढूंढ सकते हैं। तो जहाँ पे मैं इधर आपको ले जाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे एप्लीकेशन है। इसके अंदर अगर मुझे ढूंढना होगा थीम स्टोर किधर है तो मुझे जल्दी देखने को नहीं मिलेगा। अगर मैं इसे ऊपर ऊपर करता हूँ स्लाइड तो देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारे थीम स्टोर, जहाँ से मैं ईजिली से फाइंड कर सकता हूँ। तो ये फीचर कुछ ऐसा है, अगर आप यहाँ से करते हो तो यहाँ से भी आप इसे ईजिली देख सकते हो। तो ये फीचर भी मुझे बहुत अच्छा लगा। अब यहाँ हम बात करें फिफ्थ फीचर के बारे में, तो वो भी इसी के अंदर देखने को मिल जाएगा, जो कि home screen and lock screen magazine में। जब आप नीचे की साइड जाते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि पर्सनलाइजेशन एंड कस्टमाइजेशन से रिलेटेड है, जहाँ पे अपने थीम को सेट कर सकते हैं, वॉलपेपर को लगा सकते हैं। उसके अलावा जो यहाँ पे आइकन स्टाइल है उसे भी चेंज कर सकते हैं। अब आइकन स्टाइल में होगा क्या, यहाँ पे जो आपके आइकन का साइज है या फिर किस तरीके का आप रखना चाहते हैं तो उस तरीके का आप कर सकते हैं। तो जैसे आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, अगर मैं इसे सेलेक्ट करूंगा तो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिल जाएगा। तो अग्री कर देते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपनी मर्जी से इसे राउंड कर सकता हूँ, कॉर्नर मतलब कस्टमाइज कर सकता हूँ अपनी मर्जी से। एंड ये बहुत ही अच्छा फीचर है, जिसके अलावा अपनी मर्जी से आप आइकन को छोटा बड़ा या फिर जैसा आप करना चाहो वैसा कर सकते हो। तो ये फीचर भी मुझे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगा, जहाँ से अपनी मर्जी से आइकन का स्टाइल चेंज कर सकते हैं, उसके कलर साइज एंड शेप्स को भी बदल सकते हैं। अब बात करते हैं अपने सिक्स फीचर के बारे में, जो कि 7.2 वर्जन को बहुत ज़्यादा अमेजिंग बना देता है। अब ये फीचर आपको ColorOS 11 के अंदर भी देखने को मिला है, बट यहाँ पे 7.2 के अंदर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना है क्या, इजीली आपको नीचे जाना है एंड यहाँ पे आपको एक बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जब आप यहाँ आते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे आपको फीचर्स या फिर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक न्यू फीचर देखने को मिल, मिल चुका है, जिसका नाम है super, super power saving mode. अब इससे होगा कि अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं, अगर आपके फोन की बैटरी पाँच परसेंट होती है तो अपने व्हाट्सएप को तीन घंटे तक यूज़ कर पाएंगे। मतलब कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग फीचर देखने को मिल जाता है, जिसका नाम है सुपर पावर सेविंग मोड। अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं, अपने फोन को रख देते हैं, तो ये कल सुबह तक भी आपका फोन ना बिल्कुल मतलब स्विच ऑफ नहीं होने वाला है। तो ये जो फीचर है मतलब बहुत ज़्यादा अमेजिंग एंड इमरजेंसी के अंदर बहुत ज़्यादा काम आने वाला है।
तो यही सारे कुछ हमारे फीचर्स थे। अब हम बात करते हैं कौन से न्यू एप्लीकेशन जो हमारे फ़ोन के अंदर ऐड की गई है तो उसके बारे में हम बात करते हैं, जो कि हमारा फ़र्स्ट एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाता है, जिसका नाम है ओप्पो लैब अब ये एप्लीकेशन मतलब बहुत ही ज़्यादा न्यू मतलब एप्लीकेशन है, जो कि हमारे इस फ़ोन के अंदर देखने को मिला है। अब यार देखो यहाँ पे जो वाइट इसका जो इंटरफेस है ब्लैक है, इसलिए कैमरे के अंदर अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हो रहा। अब मैं आपको बता दूँ यहाँ पे होता क्या है, जो भी हमारे अपकमिंग फीचर होते हैं, जो हमारे फ़ोन के अंदर आने वाले हैं, वो सारे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, जिसका टेस्ट आप ले सकते हैं और इसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो अपनी जो अपकमिंग फीचर आने वाले हैं, जिसका नाम है लैब रिंगटोन। उसके अलावा जो नीचे भी और देखने को मिल जाएगा, जिसका नाम है डिसीज़न स्पिनर। अब इससे हो गया कि आप इसे यूज़ कर सकते हैं, जिसकी मदद से, जिसका नाम है लैब रिंगटोन। इसकी मदद से आप अपने मदद से रिंगटोन बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड चल रही है। तो जहाँ मैं स्लाइड करूँगा, वहाँ से नए नए यहाँ पे साउंड देखने को मिल जाएगी। अब मैं जहाँ पे स्लाइड करूँगा, वहाँ पे स्लाइड करके यहाँ से जनरेट कर दूँगा। एंड जैसे यहाँ पे जनरेट करूँगा तो मैं अपना खुद का यहाँ पे वो बना सकता हूँ, जिसे कहते हैं रिंगटोन। तो अपनी मर्ज़ी से आप रिंगटोन बना सकते हैं, जो कि एप्लीकेशन अभी आपको देखने को मिल जाती है। बट ये बीटा टेस्टिंग वाले फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे डिसीज़न स्पिनर है तो जिसकी मदद से अगर आप कुछ भी मतलब अगर न्यू फ़ोन बाई करना चाहते हो, कौन सा बाई करना चाहते हो तो उसके अलावा आप यहाँ पे लिख सकते हो, दो दो डिसीज़न डाल सकते हो, ऑप्शन डाल सकते हो, और वहाँ पे ये स्पिन होगा, जो भी आपको लेना होगा वो आपको सजेस्ट कर देगा, मतलब सजेशन या फिर डिसीज़न मेकर आप कह सकते हैं इसे। तो यही कुछ इसके अंदर फीचर्स थे जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग फीचर्स थे, एंड ये फीचर्स इस फोन को या फिर इस ओएस को बहुत ही ज़्यादा मतलब दूसरे ओएस से यूनिक बनाते हैं। तो वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताना, एंड मिलते हैं अपनी एक वीडियो के अंदर। तो चलो टिल then good bye.